नमस्कार दोस्तों, मैं समय राज आपके लिए लेके आया हूँ महंगाई राहत कैंप के बारे में जानकारी।
rajasthan में महंगाई राहत कैंप का आयोजन 24 अप्रैल से 30 जून 2023 तक चलेगा। rajasthan में कांग्रेस सरकार महंगाई राहत कैंप का आयोजन करने जा रही है। इस कैंप में अपना रजिस्ट्रेशन करवाकर 10 बड़ी योजनाओं का सीधा लाभ ले सकते हैं। rajasthan महंगाई राहत कैंप 2023 हेतु रजिस्ट्रेशन के लिए पात्रता, डॉक्यूमेंट सहित संपूर्ण जानकारी बताई गई है। एक मुख्यमंत्री ges cylinder योजना। इस योजना में 500 रुपये में सस्ता रसोई गैस सिलेंडर दिया जाएगा। इसका लाभ लेने हेतु आपको कनेक्शन नंबर और गैस एजेंसी का नाम लेकर महंगाई राहत कैंप में जाना है। दो मुख्यमंत्री निःशुल्क बिजली योजना। अभी इस योजना में 50 यूनिट तक बिजली प्रतिमाह फ्री है। अब बजट में 100 यूनिट प्रतिमाह फ्री बिजली की घोषणा की है। इसका लाभ लेने के लिए उपभोक्ताओं को घरेलू बिजली कनेक्शन नंबर, बिजली का बिल महंगाई राहत कैंप में लेकर जाना है। तीन किसानों को 2000 यूनिट निःशुल्क बिजली। अभी इस योजना में 1000 यूनिट तक की फ्री बिजली दी जा रही है। अब इसका दायरा बढ़ाते हुए 2000 यूनिट प्रतिमाह फ्री बिजली किसानों को दी जाएगी। इसका लाभ लेने के लिए किसानों को कृषि उपभोक्ता कनेक्शन नंबर, बिजली बिल लेकर महंगाई राहत कैंप में जाना है। चार अन्नपूर्णा पैकेट योजना। इस योजना में जिनको अभी सरकार की तरफ से एनएफएसए योजना में गेहूं मिल रहा है, अब उनको अन्नपूर्णा पैकेट योजना में फ्री राशन किट भी गेहूं के साथ मिलेगा, जिसके लिए आपको आपका राशन कार्ड व janaadhar कार्ड साथ लेकर जाना है। पांच इंदिरा गांधी शहरी रोजगार गारंटी योजना। ग्रामीण क्षेत्र की मनरेगा योजना में गारंटी रोजगार योजना की तरह अब शहरों में भी गारंटी रोजगार योजना की शुरुआत की गई। जो लोग गांवों की तरह शहरों में भी नरेगा की तरह रोजगार करना चाहते हैं तो आपको janaadhar कार्ड साथ ले जाकर रोजगार के लिए आवेदन कर सकते हैं। छह मनरेगा में 125 दिन का काम। नरेगा में अभी 100 दिन का गारंटी रोजगार मिलता है। अब rajasthan sarkar ने नरेगा में प्रतिवर्ष 125 दिवस का गारंटी रोजगार योजना में काम देने की घोषणा की है। इसके लिए आपको नरेगा कार्ड, आधार कार्ड व जन आधार कार्ड साथ लेकर जाना है। सात एक हजार रुपये की पेंशन। rajasthan sarkar ने बजट में सामाजिक सुरक्षा पेंशन योजना में अब पेंशन की राशि न्यूनतम एक हजार रुपये कर दी है। अब जिनको एक हजार रुपये से कम पेंशन मिल रही है वे महंगाई राहत कैंप में अपना पीपीओ नंबर, जन आधार कार्ड व आधार कार्ड साथ लेकर जाएं। आठ चिरंजीवी स्वास्थ्य बीमा योजना। ये योजना पूरे देश की सबसे बड़ी स्वास्थ्य बीमा योजना है, जिसमें प्रत्येक परिवार को 10 लाख रुपए तक का निःशुल्क इलाज मिल रहा है। अब मुख्यमंत्री ने इसका दायरा बढ़ाते हुए इसे अब 25 लाख रुपए प्रतिवर्ष कर दिया। साथ ही 8 लाख रुपए से कम आय वर्ग के परिवारों को निःशुल्क रजिस्ट्रेशन कर दिया। अब अपने चिरंजीवी कार्ड की सीमा 10 लाख से बढ़ाकर 25 लाख रुपए करवाने हेतु आपको चिरंजीवी योजना का कार्ड, जन आधार कार्ड कैंप में ले जाना है।
नौ चिरंजीवी दुर्घटना बीमा योजना। अभी तक आपका पाँच लाख रुपये प्रति परिवार का बीमा था। महंगाई राहत कैंप जाकर आप उसे दस लाख रुपये प्रति परिवार करवा सकते हैं। इसके लिए आपको चिरंजीवी कार्ड साथ में लेकर जाना है। दस कामधेनु पशु बीमा योजना। आप अपने पशु का बीमा करवा सकते हैं। इसमें आपके घर में दो पशुओं के लिए चालीस हजार रुपये का बीमा निःशुल्क दिया जाएगा। यदि दुधारू पशु की असमय मृत्यु हो जाती है तो ये राशि नया पशु खरीदने में आपके काम आएगी।